नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel competition community में। तो जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी पढ़ा होगा, हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया कॉन्सेप्ट जिसे हम कह रहे हैं रीजनिंग ब्रह्मास्त्र। रीजनिंग ब्रह्मास्त्र। अब ये ब्रह्मास्त्र है क्या और ये रीजनिंग का ब्रह्मास्त्र क्यों है? देखिए, एक रिक्वेस्ट थी काफी सारे छात्रों की यहाँ पे कि सर एक ऐसी पैटर्न लेके आइए, एक ऐसी सीरीज लेके आइए जहां से हमें बहुत ज्यादा हेल्प हो। तो मैंने इसमें काफी सोच विचार किया और सोचने के बाद मैं इस निष्कर्ष पे पहुंचा कि क्यों ना रीजनिंग के जो भी सारे टॉपिक हैं, यानी कि सीरीज हो गई, एनालॉजी है, इमेजेस है, पैटर्न है, ठीक है, आप देखेंगे डायरेक्शन सेंस हो गई यानी कि दिशा का आरेख, चार्ट्स हो गई। अभी हमने देखा है हाल फिलहाल में सी सेट में भी कई सारे pie chart, bar chart, line chart आते हैं। ब्लड रिलेशन है, रक्त संबंध, अरेंजमेंट यानी कि बैठ की व्यवस्थीकरण, ऑर्डर, पदानुक्रम, वेन डायग्राम, वेन आरेख, सिलोगिज्म, न्याय निगमन, ये सारे जो टॉपिक हैं, ठीक है, ये हर पेपर में आपके से पूछे जा रहे हैं। तो मैंने यही सोच विचार किया कि क्यों ना एक ऐसी सीरीज लेके आई जाए जहां पर हम हर थर्सडे को आपसे मुलाकात करें और इन सारे टॉपिक्स यानी कि इन सारे विषयों पे आपसे चर्चा की जाए। अब इन सारे टॉपिक्स पे या इन सारे जो भी आप विषयों पे टॉपिक पे हम जो चर्चा करेंगे तो वो हम इस प्रकार करेंगे कि हम PYQ डिस्कस करेंगे। PYQ क्या है दोस्तों? PYQ is nothing but previous year questions, previous year के क्वेश्चंस। अब ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर कौन से पेपर से आप लेकर के आ रहे हैं, तो मैं आपको एक बहुत अच्छी इसमें बात बता रहा हूँ। हमने सी सेट के पेपर से भी क्वेश्चंस लिए हैं, हमने एसएससी के पेपर से भी, एसएससी CGL के पेपर से भी क्वेश्चंस लिए हैं, हमने एसएससी सीपीओ CHSL के भी पेपर से क्वेश्चन लिए हैं, ठीक है, हमने व्यापम के भी पेपर से क्वेश्चन लिए हैं, ठीक है। अभी व्यापम के जो भी सिंगल डे पेपर हो रहे हैं उसमें भी रीजनिंग काफी पूछी जा रही है, तो उसके भी प्रश्न आपको दिखेंगे। अगर आप बैंकिंग के छात्र हैं तो बैंकिंग के भी क्वेश्चन इसमें मिलेंगे आपको, ठीक है, इसमें रेलवेज के भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो ऑल टुगेदर क्या हो रहा है, प्रीवियस ईयर ही क्यों लिया जा रहा है? देखिए, पहली बात, कई बार ऐसा छात्र को लगता है कि उन्हें आसान चीज पढ़ा दी जा रही है और पेपर में टफ चीज आ रही है। तो मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से यही दिखाना चाह रहा हूं कि क्वेश्चन इतने टफ होते नहीं है, आपको प्रैक्टिस करते रहना है निरंतर और एक ऐसी सोच आपको बनानी है कि ये सारे क्वेश्चंस भी जो हैं पेपर में आने वाले, इनके स्टैंडर्ड को आप आसानी से क्रैक कर लें। पहली बात तो ये, इसीलिए इस PYQs का चयन किया गया। दूसरा मुख्य कारण ये है कि अमूमन ऐसा देखा गया है कि मान लीजिए सी सेट का पेपर है, ठीक है, तो सी सेट का आप जैसे मान लीजिए 2023 में जो पेपर आएगा तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन वो पक्का कहीं रेलवे से, यानी कि जो नेशनल लेवल पेपर होते हैं बैंकिंग के, एस बी आई पी हो गया, I B P S P हो गया, CGL हो गया, CHSL हो गया, उसके यहाँ पे वो डालता है। यानी कि सेम क्वेश्चंस आप अमूमन देखेंगे कि पेपर दर पेपर पूछे जाते हैं। तो ये भी एक फायदा होगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप जितने ज्यादा लगाते जाएंगे तो चांसेस ये भी होते हैं कि यही सेम क्वेश्चन आपको आने वाले कुछ पेपर्स में मिल जाए। तो ये कुछ मुख्य कारण है।
जिसीलिए हमने PYQs का चयन किया है। तो अब से हमारा मिलना होगा हर थर्सडे टू थर्सडे, यानी कि हर गुरुवार को हम आपसे मिलेंगे और चर्चा करेंगे रीजनिंग के ऊपर। रीजनिंग की जब सीरीज खत्म हो जाएगी तो मैं आप लोगों के लिए एक और सरप्राइज लेके आऊंगा, मैथ्स की भी ऐसी ही सीरीज हम एक चालू करेंगे। तो खूब सारा प्यार दिखाइएगा, सपोर्ट करिएगा और जो भी आपका फीडबैक हो कमेंट्स के ज़रा शेयर करिएगा, ठीक है। तो हम आप जो और ज़्यादा चाहते होंगे वो भी सारी चीज़ें हम आपके लिए लेकर के आएंगे, ठीक है। तो पहले हम काम चालू करेंगे अपना रीजनिंग से। रीजनिंग में आज पहला टॉपिक हमने जो लिया है वह है सीरीज। तो आप देखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा एंड तक, आपको दिखेंगे कि काफी सारे प्रकार के प्रश्न हैं, सी सेट से लेके एस बी आई पी ओ से लेके C G L, C H S L, हर प्रकार के प्रश्न आपको यहाँ पे देखने मिलेंगे। तो बहुत ज्यादा लंबा नहीं रखेंगे वीडियो को, तुरंत तुरंत क्वेश्चंस लगाने पे ऊपर फोकस करेंगे। आइए देखिए, तो आप क्या करेंगे, आप अपना वीडियो पॉज करेंगे और एक बार 30 सेकंड से लेके 45 सेकंड के बीच में ट्राई करने की कोशिश करेंगे एंड then फिर इसमें कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं पहला, Which of the following numbers will replace the question mark in the given series? यानी कि देखिए ये आपका पीसी पीएससी सीसेट 2022 का ही क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए क्या श्रृंखला दे रखी है, 13, 34, 74, 170, 290। अब आपसे पूछा है आगे क्या आएगा, तो पहले तो आप देखिए इसको कैसे आप लिखेंगे, 13, 34, 74, 170, 290। अब आगे आपसे पूछा गया, आप देखिए अगर आप अंतर लेने पे जाएंगे तो आप यहाँ पे क्या पाएंगे कि यहाँ तो 21 का अंतर है, यहाँ 40 का है, यहाँ पे कितना आ रहा है 74, 170, 96 और फिर 90। तो ये जो अंतर है इनके बीच में कोई तालमेल नहीं है, ये जो अंतर है इनके बीच में कोई तालमेल नहीं है, यानी कि हमारी सोच थोड़ी सी यूनिक होनी चाहिए। हमारी सोच क्या होनी चाहिए, थोड़ी सी यूनिक होनी चाहिए, यानी कि हमारा नजरिया हमें थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। तो क्या हम इस 13 को अगर देखें तो क्या हम इसको 4 प्लस 9 लिख सकते हैं? बिल्कुल। इस 34 को अगर आप देखोगे तो क्या आप इसे 9 प्लस 25 लिख सकते हो? देखने की कोशिश करिए कि मैं आपको क्या दिखवाना चाह रहा हूं। ये 2 है क्या, 2 का वर्ग, 3 क्या है, 9 क्या है, 3 का वर्ग। तो कहीं ना कहीं ये जो 13 आया था ये 2 स्क्वायर प्लस 3 स्क्वायर है। आप देखिए ये 34 क्या है, 3 का वर्ग प्लस 5 का वर्ग, राइट। अब आप देखिए ये 74 को क्या अब आप ऐसे देख पा रहे हैं कि 5 स्क्वायर प्लस 7 स्क्वायर यानी कि 25 प्लस 49 की तरह देख पा रहे हैं, बिल्कुल ये 74 है। तो अब आपको पैटर्न समझने आ गया यहाँ पे क्या हो रहा है। 2 के बाद 3 ही आया, 3 के बाद 5 और 7, तो 2 3 5 7 ये सारे क्या है, अभाज्य संख्याएं हैं। ये सारी क्या है, लगातार आने वाली यानी कि क्रमागत आने वाली अभाज्य संख्याएं हैं। तो 7 के बाद क्या आएगी अगली, 11, उसके बाद 13, फिर 17, फिर 19, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे क्या बना होगा, यहाँ पे अवश्य ही 7 स्क्वायर, प्लस ग्यारह स्क्वायर बना होगा। देखिए एक सौ इक्कीस प्लस उनचास, एक सौ सत्तर, यहाँ पे क्या बना होगा, ग्यारह स्क्वायर प्लस तेरह स्क्वायर। इसके बाद जो प्रश्न चिन्ह है वहां पे क्या आएगा, तेरह स्क्वायर प्लस सत्रह स्क्वायर। अब तेरह स्क्वायर प्लस सत्रह स्क्वायर, तेरह स्क्वायर कितना होगा दोस्तों, वन सिक्सटी नाइन होगा। सत्रह स्क्वायर कितना होगा दोस्तों, टू एटी नाइन होगा। इन दोनों को जोड़ लीजिए, दो सौ नब्बे एक सौ सत्तर कितना हो गया, चार सौ साठ में से दो माइनस कर लीजिए, चार सौ अंठावन, four five eight, four five eight option number B आपका उचित उत्तर है। ठीक है, ये समझाने के ऊपर आपको ध्यान दिया जा रहा है कि देखिए सीरीज को आप ऐसे भी देख सकते हैं, घन और वर्ग बहुत जरूरी होते हैं जब भी आप श्रृंखला यानी कि सीरीज या एनालॉजी के प्रश्न करेंगे। ठीक है, आप तुरंत यहां से भी देख के शॉर्टकट में बता सकते थे कि नौ और नौ जुड़ेगा तो आखिरी में क्या आएगा दोस्तों, आठ, और आठ सिर्फ इकलौते इसी ऑप्शन में था, तो भी आप बता सकते थे कि ऑप्शन नंबर बी उचित उत्तर है। तो इस तरीके से प्रश्नों को आपको टैकल करना है और आगे बढ़ते जाना है। ठीक है, आइए चलिए देखते हैं और भी प्रश्न। ये भी आप देखेंगे पीएससी सी सेट 2022 का ही प्रश्न है। क्या क्या नंबर दिए हैं, क्या क्या संख्याएं दी हैं, तेरह बयालीस एक सौ उनतीस तीन सौ नब्बे डैश तीन पांच दो दो। ठीक है, तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे तेरह बयालीस एक सौ उनतीस तीन सौ नब्बे प्रश्न चिन्ह तीन पांच दो दो। अब पहली बात आप देखिए, तेरह से आप बयालीस हुए, छलांग लगी है, ठीक है, क्या वह छलांग आगे भी जाती जा रही है? यानी कि सबसे पहला काम हम सीरीज के क्वेश्चंस में क्या करते हैं कि हमें अंतर के साथ काम करना है कि हमें गुणा करनी है। ठीक है, तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे अंतर से अगर आप काम करेंगे तो लंबे होते जाएंगे अंतर बहुत, है ना, क्योंकि नंबर बहुत बढ़ते जा रहे हैं, छलांग बहुत बड़ी हो रही है, तेरह से बयालीस, बयालीस से फिर एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस से तीन सौ नब्बे। तो यहाँ जब इतनी बड़ी बड़ी छलांग लगती है तो पहली सोच आपकी अंतर पे न जाते हुए गुणा की होनी चाहिए। ठीक है, तो क्या आप बयालीस को तेरह से लेकर आ सकते हैं किसी तरीके से? तो आप बोलेंगे हाँ सर, तेरह तीन हो गया उनचालीस प्लस तीन करा तो कितना मिल गया बयालीस। ठीक है, तेरह तीन कितना होता है उनचालीस प्लस तीन करा तो कितना मिल गया आपको बयालीस। ठीक है, आप देखिए इस बयालीस से क्या अब आप एक सौ उनतीस ले आ पाएंगे क्या? हाँ, बयालीस इंटू तीन कितना होगा एक सौ उनतीस। ठीक है, इसमें फिर अगर माफ करिएगा एक सौ कितना होगा छब्बीस, इसमें फिर आप तीन जोड़ेंगे कितना आएगा एक सौ उनतीस। तो हो क्या रहा है, पिछले वाले टर्म की गुणा तीन प्लस तीन, पिछले वाले टर्म की गुणा तीन प्लस तीन, तो यहां पे भी वही सब चलते गया है। तो आप सीधा यहां पे जो आपको निकालना है वही आप निकाल लीजिए, क्या आएगा ये तीन सौ नब्बे इंटू तीन प्लस तीन। तो देखिए तीन सौ नब्बे इंटू तीन कितना होगा ग्यारह सौ सत्तर, तो ग्यारह सौ सत्तर जमा तीन, तो आपका उत्तर होना चाहिए ग्यारह सौ तिहत्तर। ऑप्शन नंबर बी आपका उचित उत्तर है। जब आपका प्रश्न चिन्ह आ चुका है तो आगे इतना पेपर में आपको समय जाया नहीं करना है कि इसे भी प्रूव करें। आपको भरोसा अपनी प्रोसेस पे होना चाहिए, अपने पैटर्न पे होना चाहिए, ठीक है। तेरह से हमने बयालीस देख लिया था, सटीक बैठ रहा था, बयालीस से एक सौ उनतीस बैठ रहा था, फिर से सटीक बैठ रहा था, तो हमने उसी तर्क पर लेके गए। अगर आपको फिर भी क्रॉस चेक करना है तो आप देख सकते हैं एक सौ उनतीस इंटू तीन कितना होगा, एक सौ उनतीस इंटू तीन होगा, ये होगा आपका तीन सौ सत्यासी, तीन सौ सत्यासी। इसमें आप तीन जोड़ दीजिए, क्या आपको तीन सौ नब्बे मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। तो इस तरीके से दोस्तों पेपर में थोड़ा सा हटके सोचना पड़ता है, कई बार छलांग को देख के आपको समझना पड़ता है कि लंबी छलांग लगते ही जा रही है थ्रू आउट, यानी कि हर टर्म आपस में लंबी लंबी छलांग लगा रहा है। तो गुणा से अगर आप स्टार्ट करेंगे तो ज्यादा चांसेस है कि आपको आपका उत्तर जल्दी मिल जाए। आइए देखते हैं दोस्तों, सीरीज में सिर्फ नंबर्स नहीं रहेंगे, यानी कि सिर्फ संख्याएं नहीं रहेंगी, परंतु इसमें अक्षरों का भी प्रश्न आता है, ठीक है। तो कोडिंग डिकोडिंग भी जब हम करेंगे तो आप ध्यान दीजिएगा, वहां पे भी इस तरीके के काफी सारे प्रश्न बनते हैं, ठीक है। आइए देखिए यहाँ पे क्या क्या लिखा है। आप पहले पॉज करेंगे, उसके बाद इस सॉल्यूशन को देखेंगे, क्योंकि आपको ट्राई करना है, वो जरूरी बात है। अब आप देखिए H से आप हो गए G, G से आप हो गए F। H कितना होता है आठ, ये कितना होता है सात, ये कितना होता है छह। तो अब यहां जो पहला अक्षर आएगा वो क्या आएगा, पांच की तरह दिखेगा, पांच की तरह दिखेगा यानी कि ई की तरह दिखेगा, सारे ही ई है, ठीक है। अब मुद्दे की बात यह है कि अगर सारे ई हैं तो हम देखते हैं बीच वाली चीज क्या कह रही है। के कितना होता है दोस्तों ग्यारह, यहाँ पे कितने बन गए आप तेरह, ये ओ कितना होता है पंद्रह। तो अगर ग्यारह तेरह पंद्रह दो दो से बढ़ रहा है तो पंद्रह से अगला क्या होगा सत्रह, सत्रह यानी कि क्या होगा क्यू। तो पहला आपका ई होना चाहिए, उसके बाद क्यू होना चाहिए। तो ये दोनों ऑप्शन तो कट गए, बचे क्या सी और डी, ठीक है। आप देखिए आर थे यहाँ पे, यानी कि आप कितने थे अठारह, यहाँ पे आप हो गए ओ यानी कि पंद्रह हो गए, यहाँ पे आप हो गए एल बारह हो गए। तो अठारह से पंद्रह तीन की घटौती, पंद्रह से बारह फिर तीन की घटौती, तो बारह से तीन घटा के आप कितने हो जाओगे नौ, यानी कि आई बन जाओगे। E Q I option number C आपका उचित उत्तर है। इस तरीके से दोस्तों आपको काम कराना है अपने पेपर के प्रश्नों में, ठीक है। बहुत ज्यादा नहीं यहाँ पे आपको दिमाग लगाना पड़ता है, आप निरंतर अभ्यास करते जाइए, ये सारे पेपर में प्रश्न आपसे बिल्कुल ही बनेंगे, ठीक है। आइए और प्रश्न देखते हैं। जैसे ये भी देखिए सी सेट आपका दो हज़ार बीस CGPSC का ही क्वेश्चन है, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस मैं अभी छोड़ रहा हूं, उसको सेशन के लास्ट में हम लेंगे। पहले मैं आपको जो जल्दी बन जाए वैसी वाली चीजें दिखा रहा हूं, जहां थोड़ा एक्स्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा उसको मैंने सेशन के लास्ट में रखा है, ठीक है। तो वो भी सारे प्रश्न आपको कराए जाएंगे। चौबीस से आप पच्चीस हो गए, चौबीस पच्चीस उनतीस छप्पन, और इसके बाद देखिए छलांग कितनी बड़ी लग रही है, फिर लंबी चीज जा रही है, यानी कि यहाँ अंतर से काम बनेगा नहीं, क्योंकि यहाँ आपको पहले दिखेगा एक का अंतर, फिर चार का अंतर। यहाँ पे अब क्या दिख रहा है आपको, उनतीस छप्पन सत्ताईस। इन अंतरों को देखिए तो आपको कुछ यूनिक दिखना चाहिए इसमें, इन अंतरों को देखिए आपको कुछ यूनिक दिखना चाहिए इसमें। क्या आप एक को एक लिख सकते हैं, एक की पावर एक, चार को क्या आप दो की पावर दो लिख सकते हैं, सत्ताईस को क्या आप तीन की पावर तीन लिख सकते हैं? बिल्कुल। तो आगे जो अंतर होना चाहिए वो क्या आना चाहिए, एक दो तीन चार, चार आएगा। पावर भी देखिए उसकी क्या हो रही है, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे पावर भी चार आएगी, यानी कि जो संख्या है वही पावर में भी आएगी। तो चार की पावर चार यानी कि चौसठ चार दो सौ छप्पन, यहाँ तो जो अंतर होगा वो कितना होगा, दो सौ छप्पन। तो यहाँ जो संख्या आएगी प्रश्न चिन्ह वाली जगह पे वो कितनी आएगी, छप्पन प्लस दो सौ छप्पन। तो ये आपका आ जाएगा, मान के चलिए ढाई सौ प्लस पचास आपका तीन सौ प्लस बारह तीन सौ बारह आपका है क्या ऑप्शन तीन सौ बारह? देखिए ऑप्शन नंबर डी तीन सौ बारह। तो अंतर में भी एक पैटर्न आपको दिखा, कभी-कभी ऐसे ही अंतर में आपको अभाज्य संख्याएं भी दिखेंगी। तो आपको हर तरीके के प्रश्न जब आपने लगाए होंगे अपने अभ्यास के दौरान, तब ये सारे प्रश्न आपको बहुत आसान लगेंगे। इसी तरीके के स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस हम क्लास में भी करते हैं, ठीक है, तो आप अवश्य उसे भी चेक कर सकते हैं। आइए देखते हैं और आगे क्या प्रश्न है हमारे पास। देखिए ये भी आपका पीएससी सी सेट 2021 का क्वेश्चन है। ये सीपीओ एसएससी में भी 2020 में पूछा गया सेम प्रश्न है, सेम जैसे मैं बोल रहा हूँ ना, बहुत सारे प्रश्न ऐसे होंगे जो सी सेट में जो आपको देखने मिलेंगे वो प्रीवियस ईयर एसएससी या बैंकिंग या रेलवे के आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए एक सौ तिरालीस, एक सौ उनसठ, दो सौ सात, दो सौ उन्नीस, दो सौ पचपन, एक सौ तिरालीस, एक सौ उनसठ, दो सौ सात, दो सौ उन्नीस, दो सौ पचपन, ठीक। देखिए पहले तो आप अंतर लीजिए, यहाँ पे कितना आ रहा है, पंद्रह का अंतर आ रहा है, ठीक है। अंतर निरंतर चल रहा है तो पहले अंतर में हम जाते हैं, गुणा क्योंकि दिख नहीं रही है, छलांग लंबी नहीं है। एक सौ उनसठ से दो सौ सात जाएंगे, कितने का हो गया इकचालीस, और ये सात अड़तालीस है ना, हाँ ये माफ करिएगा, एक सौ तिरालीस और एक सौ उनसठ के बीच में अंतर आएगा सोलह। ये कितना हो गया एक सौ उनसठ और दो सौ सात अड़तालीस, यहाँ पे कितना आएगा दो सौ सात दो सौ बारह, ये आ जाएगा आपका छत्तीस। चलिए अब इन अंतरों को देखेंगे तो क्या सोलह का अड़तालीस से कोई संबंध है, और क्या फिर अड़तालीस का बारह से कोई संबंध है, क्या बारह का छत्तीस से कोई संबंध है? कुछ संबंध तो आप दिमाग में सोच पाएंगे। यानी कि अगर आप देखेंगे तो सोलह की गुणा अगर तीन से करी जाए तो हमें अड़तालीस मिलता है, ठीक बात है, ठीक बात है। अड़तालीस से अगर आपको बारह आना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, भाग करना पड़ेगा किससे, चार से, किससे, चार से। अड़तालीस बटे चार कितना होगा, बारह, ठीक है। यहां पे देखिए फिर क्या हो रहा है, गुणा तीन से हो रही है। अब आप देखिए क्या आपको पैटर्न दिख रहा है, गुणा तीन भाग चार, गुणा तीन भाग चार, तो छत्तीस को चार से भाग देंगे तो कितना आएगा दोस्त, नौ। तो यहां जो अंतर बन रहा होगा वो नौ का बन रहा होगा, यानी कि यहां जो प्रश्न चिन्ह आ रहा होगा वो क्या आ रहा होगा, दो सौ पचपन जमा नौ कितना होगा, दो सौ पचपन जमा नौ, दो सौ चौसठ। तभी आप कहेंगे कि दो सौ चौसठ और दो सौ पचपन के बीच में अंतर नौ है। दो सौ चौसठ है क्या, देखिए ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल उचित उत्तर यहाँ पर है। तो इतनी आसानी से प्रश्न बनते हैं, क्योंकि यहाँ पे छलांग लंबी नहीं थी तो हमने पहले अंतर के अंदर रिलेशन यानी कि संबंध ढूंढने की कोशिश करी। जब हमने देखा कि नंबर ऐसे हैं जो एक दूसरे से लेन देन रखते हैं, यानी कि सोलह का अड़तालीस से बिल्कुल सीधा साफ संबंध है, अड़तालीस बारह बारह छत्तीस नौ, ये सारे आपस में एक दूसरे से संबंधित है। तो पैटर्न इस तरीके का है, into three divide by four, into three divide by four. आगे भी अब ये ऐसे ही चलते जाएगा, ठीक है। तो मैं समझ रहा हूं कि आपको मजा आ रहा है चीजों को देखने में, समझने में, ठीक है। आपको भी पर ट्राई करते रहना है, ये नहीं कि सिर्फ वीडियो देखते जाएंगे, नहीं, आपको भी ट्राई करते रहना है। अब आप सोचिए कि हर थर्सडे टू थर्सडे हम कितने सारे वेराइटी के क्वेश्चन अब करेंगे। तो आप लोग की तैयारी अब हमारी जिम्मेदारी, ठीक है। आइए चलिए देखते हैं। E L V J H Y O D B T Z E, E L V J H Y O D B, ठीक है। मैं देखिए यहाँ पे ही आपको करा देता, बट यहाँ पे कराऊंगा तो उतनी जगह नहीं बनेगी जैसे कि आपको फिर दिक्कत हो समझने में। मैं चाह रहा हूं कि हर जो छात्र देखे उसे अच्छे से दिखे, ठीक है, क्योंकि अमूमन छात्र यहाँ पर मोबाइल का इस्तेमाल करता है वीडियो देखने के लिए, ठीक है। आइए देखिए, ई जे ओ टी, अब क्या आना चाहिए, वाई, यानी कि क्यों मैं बोल रहा हूँ पांच दस पंद्रह बीस, तो यहाँ क्या होगा पच्चीस, क्या होगा पच्चीस, पच्चीस यानी कि वाई को दर्शाता है। तो ऑप्शन डी और ए तो तुरंत आपके गलत हो गए, वाई वाई। अब आप देखिए वाई अगर आपने पहचान लिया तो आपको बस दूसरा ही अक्षर पहचानना है और आपका उत्तर आ जाएगा। आपको दूसरा ही अक्षर पहचानना है और आपका उत्तर आ जाएगा, ठीक है। एल यानी कि बारह, उसके बाद आप हो गए एच यानी कि आठ, चार का अंतर, डी यानी कि चार, देखिए ये चार चार के अंतर में है ना, दूसरा वाला अक्षर आप देखेंगे चार चार के अंतर में। इसके बाद आप जेड हो गए, चार का अंतर, जेड से फिर आप चार कम हो जाइए, चार छलांग लगाइए पीछे की तरफ तो आप कितने हो जाएंगे, छब्बीस होता है जेड, चार छलांग पीछे लगाएंगे बाईस हो जाएंगे, आप कितने हो जाएंगे बाईस। यानी कि वाई के बाद कहीं ना कहीं यहाँ पे वी आना चाहिए, वाई के बाद यहाँ पे कहीं ना कहीं वी आना चाहिए, क्योंकि वी का ही कोड क्या होता है बाईस। तो ऑप्शन नंबर सी आपका उचित उत्तर है। एच दोनों में ही है तो उसको निकालने का कोई मतलब बनता नहीं है। तो पेपर में आपको तेजी से काम करना है, रिलेशन पकड़नी है और ऑप्शंस के साथ अगर आप काम करना सीख गए तब आपके लिए आप मान के चलिए सारा कुछ जिसको हम बोलते हैं ना लूटने वाली बात हो गई, तो वैसा बन जाएगा क्वेश्चन पेपर। ठीक है, आइए देखते हैं और कुछ प्रश्न। F S two E U six D W two one six, माफ करिएगा यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है दोस्त, यहाँ पे भी तीन चीजें होनी चाहिए, तो यहाँ पे एक रहा होगा क्यू वन एफ। चलिए अब करने की कोशिश करिए, ठीक है, Q one F S two E, इसके बाद आ रहा है you six D, फिर आ रहा है डब्ल्यू टू वन सी। चलिए, तो Q है यानी कि आप हो गए सत्रह, S है उन्नीस, U है इक्कीस, यहाँ पे आप आ गए तेईस, तो यहाँ आएगा क्या पच्चीस, दो दो का अंतर है, सत्रह उन्नीस इक्कीस तेईस पच्चीस, यानी कि चालू तो आपका काम Y से हो रहा है, Y से है option number B C D सारे ही। अब आप देखिए क्या समझदारी है कि एफ ई डी आखिरी अक्षर को निकालने में, क्योंकि आखिरी अक्षर से तो वैसे भी आप चयन कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि आखिरी अक्षर सभी में बी है, तो आप अलग नहीं बता पाएंगे। अलग आप कैसे बताएंगे अब अगर आप ध्यान देंगे तो क्या बीच में जो संख्या आएगी वो छियासठ आएगी, चौवालीस आएगी कि अट्ठासी आएगी, ये अगर आप पता कर सकते हैं तब आपका काम हो जाएगा। ठीक है, तो बीच में यहाँ पे संख्या क्या थी एक, फिर आप क्या हो गए दो, फिर आप क्या हो गए छह, फिर आप क्या हो गए इक्कीस। तो अब आप क्या हो गए वो देखने वाली बात है। ठीक है, अब आप ध्यान से देखेंगे इस दो को लेके आना है मुझे एक से, और छह को भी फिर इस दो से लेके आना है, तो क्या सोच रख सकते हैं हम यहाँ पे, ऐसा कर कुछ कर सकते हैं क्या, ध्यान से देखिएगा, एक प्लस एक, इससे बेहतर मालूम क्या लिख सकते हैं हम, एक इंटू एक प्लस एक, यानी कि इस एक को लेके आया इंटू वन किया फिर वन किया, तो ये टू आ गया क्या देखिए, हाँ वन प्लस वन। अब ये जो टू आ गया है इसका इस्तेमाल हम यहाँ पे करते हैं, कैसे करेंगे, two into two plus two, two into two plus two कर लेंगे, ठीक है, ये भी बढ़िया है। ठीक है, अब ये वाली जो चीज होगी वो क्या होगी, इंटू वन इंटू टू, तो यहाँ पे क्या आएगी six into three plus three, यानी कि जिससे गुणा हो रही है उतना ही जुड़ रहा है, जिससे गुणा हो रही है उतना ही जुड़ रहा है, तो छह की गुणा अब तीन से होगी तो तीन ही जुड़ेगा, तो आपको कितना मिल गया इक्कीस। अब ये इक्कीस आगे जाएगा और गुणा किससे होगी, पहले एक से हुई, दो से हुई, तीन से हुई, चार से अब होगी, तो इक्कीस इंटू चार प्लस चार, जिससे गुणा हो रही है उतना ही आखिर में जुड़ जाएगा। इक्कीस चार चौरासी प्लस चार अट्ठासी, ये कितना आएगा अट्ठासी, यानी कि बीच में जो आपकी संख्या आनी चाहिए वो क्या आनी चाहिए अट्ठासी, तो y के बाद अट्ठासी आपका आना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी उचित उत्तर है। ये भी एक डिसेंट लेवल का क्वेश्चन था, ये आपका एमपीपीएससी सीसेट 2020 का प्रश्न है, ठीक है। तो हर पेपर में प्रश्न जरूरी है, बनाने हैं हमें, क्योंकि हर जितने आप क्वेश्चन बनाते जाएंगे, और सीरीज और एनालॉजी तो एक ऐसी चीज है, एक ऐसा टॉपिक है, जितने आप प्रश्न बनाएंगे उतने कम है, क्योंकि उतनी वेराइटी आप देखेंगे उतनी आपको सोच अपने साथ फिर पेपर में लेकर जाने का मौका मिलेगा कि अच्छा हाँ ऐसा भी सोचा जा सकता था, ये भी पैटर्न होते हैं, ऐसी भी चीजें बनती हैं। चलिए आइए और प्रश्न लगाते हैं। ये देखिए यहाँ प्रश्न चिन्ह नहीं दिया है, यानी कि ये प्रश्न रहा होगा रॉन्ग नंबर को पहचानने का, रॉन्ग नंबर को पहचानने का, यानी कि रॉन्ग टर्म यहाँ पे आपको पहचानना है। ये S B I P O 2021 का प्रश्न है, ठीक है। आइए देखिए क्या है यहाँ पे, संख्याएं क्या क्या दी हैं, पांच, छह, चौदह, पैंतालीस, एक सौ चौरासी, नौ सौ बीस, ट्रिपल पांच छः। तो पाँच छः चौदह नौ सौ बीस पैंतालीस, ठीक है। आइए देखते हैं क्या छह से आप पांच ला सकते हैं, माने कि पांच से क्या आप छह ला सकते हैं, तो आप ऐसे लेके आ सकते हैं कि five into one plus one, ठीक है, छह बन गया। इस फाइव को आपने इधर लाया था। अब इस छह को आप ऐसे लेके आएंगे कि छह इंटू दो प्लस दो हो गया चौदह। अब इस चौदह को आप इधर ले आइए तो चौदह इंटू तीन प्लस तीन हो गया, देखिए one plus one into two plus two into three plus three, तो चौदह तीन बयालीस प्लस तीन पैंतालीस सही है। अब क्या आना चाहिए, पैंतालीस इंटू चार प्लस चार, ठीक, इनको मैं मिटा देता हूँ, जगह अच्छे से बने ज्यादा बेहतर। हाँ जी, ये देखिए यहाँ पे अभी तक हम पैंतालीस में थे और इस पैंतालीस को हमने ले आया तो पैंतालीस इंटू चार कितना होगा, एक सौ अस्सी प्लस चार एक सौ चौरासी, तो एक सौ चौरासी तो दिया। ये सारे अभी तक सटीक बैठ रहे हैं, इनमें मुझे कुछ भी दिक्कत नहीं दिख रही है। आगे देखते हैं, तो ये एक सौ चौरासी आना चाहिए यहाँ, और एक सौ चौरासी गुणा पाँच जमा पाँच, तो पाँच चार बीस हो जाएगा, बीस में आखिर में पाँच। तो यहीं से आप बता सकते हैं कि नौ सौ बीस जो है वो गलत संख्या है। क्यों? क्योंकि देखिए एक सौ चौरासी में चार की गुणा पाँच से होगी तो आखिर में आपको क्या मिलेगा, बीस, यानी कि शून्य। ये शून्य जब पाँच से जुड़ेगा तो आपको आखिरी में क्या मिलेगा, पाँच, पर यहाँ तो जीरो है, तो ये ऑप्शन अवश्य ही गलत हो गया। यहाँ पे वैसे आना क्या चाहिए था वो देख लीजिए, एक सौ चौरासी इंटू पाँच कितना होगा, ये हो जाएगा आपका नौ सौ बीस, क्योंकि एक सौ अस्सी इंटू पाँच नौ सौ होता है, चार पाँच बीस, तो नौ सौ बीस प्लस पाँच आपका ये आना चाहिए, तो नौ सौ पच्चीस। तो ये कहीं ना कहीं आपका रॉन्ग टर्म, ये वाला जो टर्म है ये wrong term, option number D. अब देखिए नौ सौ पच्चीस आया रहता तो 925 की गुणा क्या होती, 6 से जमा 6, तो 925 की गुणा आप 6 से करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, 55 50, और ये 6 से जुड़ जाएगा तो आपको कितना मिलेगा, ट्रिपल फाइव सिक्स। ठीक है, तो ये 920 है, इसको होना कितना चाहिए था, 925 होना चाहिए था। तो अगर आप ये भी पूछेंगे तो इसका भी उत्तर बता देता हूं। और ये प्रश्न जो पूछना चाह रहा है कि रॉन्ग संख्या कौन सी है, इसमें रॉन्ग वाला जो नंबर है कौन सा ऐसा संख्या है जो बेचारा रास्ता भटक के यहाँ आ गया, तो वो 920 है, क्योंकि उसकी जगह क्या आना चाहिए था, 925। तो ऑप्शन डी यानी कि 920 एक गलत संख्या है इस श्रृंखला के अंदर। बात बराबर है। चलिए आइए और प्रश्न लगाते हैं। ये भी देखिए आपके which of the following numbers will replace the question mark in the given series, ये आपका सी सेट 2022 का प्रश्न है। ठीक है, अब वेराइटी वेराइटी भिन्न भिन्न प्रकार के देखे जा रहे हैं प्रश्न, और आगे आने वाले समय में आप मेरा भरोसा रखिए, मैं बहुत क्वालिटी क्वेश्चंस और भी लेके आऊंगा दूसरे दूसरे पेपर से। ठीक है, अब ये सीरीज अगर हमने चालू करी है तो इसे बहुत अच्छा अंजाम हम देंगे। तीन सौ बावन, दो सौ पचासी, प्रश्न चिन्ह, देखिए बीच में प्रश्न चिन्ह है तो ऐसे भी प्रश्न पेपर में पूछे जाते हैं। एक सौ पैंसठ, एक सौ बारह और पैंसठ। ठीक, अब छलांग लंबी लंबी है नहीं, तो पहले अंतर को निकालने की कोशिश करते हैं। पैंसठ से आप एक सौ बारह, अंतर कितना आएगा, पैंतीस बारह सैंतालीस। ठीक है, इनके बीच में आप देखिए अंतर कितना आएगा, एक सौ बारह और पैंसठ में, एक सौ पैंसठ में तिरपन। ठीक, आइए अब सैंतालीस तिरपन, ठीक है, कहीं ना कहीं आप ये सोच सकते हैं कि इसके बीच में क्या छह का अंतर तो नहीं है, अंतर के बीच में भी छह का अंतर। देखिए यहाँ पे क्या अंतर आ रहा है वैसे, तीन सौ बावन और पिचासी, पंद्रह और बावन, सड़सठ, सिक्सटी सेवन का अंतर है। तो अगर छह छह का अंतर चलता तो यहाँ पे अवश्य ही फिफ्टी थ्री के बाद फिफ्टी नाइन आना चाहिए था, फिफ्टी नाइन के बाद यहाँ पे सिक्सटी फाइव आना चाहिए था, और इन दोनों के बीच में फिर सेवेंटी वन आना चाहिए था, बट यहाँ तो सिक्सटी सेवन है। तो ये जो हमारी सोच थी कि ये छह छह का अंतर है, देखो ये तो बिल्कुल गलत हो गई। ठीक है, ये तो बिल्कुल ही गलत हो गई। तो अब क्या सोच हो सकती है वो देखना जरूरी है। यानी कि अब देखिए यहाँ पे सिक्सटी सेवन है, फोर्टी सेवन क्या एक अभाज्य संख्या है? बिल्कुल है। ठीक है, फोर्टी सेवन एक अभाज्य संख्या है। फोर्टी सेवन के बाद कौन सी संख्या आती है? फोर्टी एट नहीं होगी, फोर्टी नाइन भी नहीं होगी, फिफ्टी भी नहीं होगी, फिफ्टी वन सत्रह से कट जाएगी, तीन से भी कटेगी, बावन भी नहीं होगी, तिरपन है। तो सैंतालीस के बाद अगली जो अभाज्य संख्या आ रही है वो तिरपन है। तो एक सोच ये भी हो सकती है कि जो अंतर है वो क्या है, अभाज्य संख्याओं का अंतर है, लगातार आने वाली अभाज्य संख्याओं का अंतर है। ठीक है, तो अगर हम वैसी सोच रखते हैं यहाँ पे माफ करिएगा ये ऐसे क्यों आ गया, ये अब बड़ा वाला। तो अगर हम वैसी सोच रखते हैं तो अब हमें क्या देखना पड़ेगा, सैंतालीस के बाद अगला जो आपका अभाज्य संख्या प्राइम नंबर आ रही है वो तिरपन है। तिरपन के बाद क्या आएगी, चौपन तो नहीं रहेगी, पचपन रहेगी क्या, पांच ग्यारह दोनों से कट जाएगी, छप्पन भी नहीं होगी, संतावन उन्नीस तीन संतावन होती है वो भी नहीं होगी, अट्ठावन भी नहीं होगी, उनसठ, फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन किसी से नहीं कटेगा। तो इसके बीच में अंतर उनसठ इस लॉजिक से बैठ सकता है, ना कि छह छह वाले लॉजिक से। छह छह वाला लॉजिक आगे जाके खारिज हो रहा था, बट ये अब इस लॉजिक से बैठ रहा है कि ये क्रमागत अभाज्य संख्याएं सैंतालीस तिरपन उनसठ। उनसठ के बाद आप देखिए साठ तो नहीं है, ठीक है, बीस से कटेगी, तीन से कटेगी और सम संख्या भी है। इकसठ होगी क्या? हाँ अवश्य इकसठ भी एक अभाज्य संख्या होगी। तो इसके इन दोनों के बीच में इकसठ का अंतर होना चाहिए। और इकसठ के बाद आप देखिए बासठ भी नहीं है, तिरसठ भी नहीं है, तीन से कट जाएगी, चौसठ भी नहीं, पैंसठ पांच से कट जाएगा, छियासठ सम संख्या है। तो उसके बाद अगली जो आपकी अभाज्य संख्या आएंगी सड़सठ, सिक्सटी सेवन आएगी। तो ये जो लॉजिक बैठ रहा है ये बिल्कुल सटीक बैठ रहा है। तो अब आपके पास दो तरीके हैं, या तो आप दो सौ पिचासी में से इकसठ माइनस कर दीजिए, कितना आएगा, दो सौ पच्चीस माइनस एक, दो सौ चौबीस। तो आप अगर करेंगे तो दो सौ पिचासी माइनस इकसठ कर देंगे तो भी दो सौ चौबीस आएगा। या आप ऐसा कर सकते हैं कि एक सौ पैंसठ और उनसठ को जोड़ लीजिए, एक सौ पैंसठ और उनसठ को आप जोड़ लीजिए, एक सौ पैंसठ और साठ जोड़ते तो कितना आएगा दो सौ पच्चीस, उनसठ जोड़ रहे हैं तो ये भी कितना आएगा दो सौ चौबीस। तो दोनों ही तरीके से अब आपका उत्तर क्या आ रहा है दो सौ चौबीस, यानी कि इस तरफ से भी दो सौ चौबीस आ रहा है और यहां से बैठाएंगे तो भी दो सौ चौबीस आ रहा है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सटीक दो सौ चौबीस यहाँ पे बैठेगा, ठीक है। तो आप ये बिल्कुल गलती मत करिएगा। देखिए तुक्के में तो आप छह छह के अंतर में यहाँ पे आपका उत्तर सही बैठ जाता, परंतु वो सोच सही नहीं है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी सोच को भी थोड़ा अगर मैं यहाँ सुधार सकूं तो मुझे बहुत ही खुशी होगी उस बात की भी। तो ये सारे काफी प्रश्न अपन ने कर लिए हैं। अब हमारे लिए जो प्रश्न बच रहे हैं वो तीन चार प्रश्न बच रहे हैं CGL के। आइए देखिए, ये भी बहुत काम के प्रश्न होंगे क्योंकि यही प्रश्न शायद अब आपको आगे चल के आपके व्यापम में मिल जाए या आपके सीसेट में मिल जाए, ठीक है। आइए, दो दो छः दस बयालीस प्रश्न चिन्ह और अठारह सौ छह। अब पहले तो आप लेके देखिए, देखिए अंतर लेने में भी दिक्कत आ रहा है ना यहाँ पे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए जीरो है, यहाँ चार हो गया, फिर यहाँ चार है, फिर अचानक से लंबी छलांग हो गई, तो छलांग शुरू से भी नहीं लग रही है और अंतर भी सटीक नहीं बैठ रहा है यहाँ पे, है ना। ये भी यहाँ बत्तीस हो गया, फिर आप अठारह सौ छह जा रहे हो, तो कुछ अलग सोचना पड़ेगा यहाँ पे, कुछ अलग सोचना पड़ेगा यहाँ पे। क्या सोचा जा सकता है? क्या हम घन और वर्ग को ला सकते हैं? क्योंकि जब घन होते हैं ना तो घन बढ़ते जाते हैं और बहुत लंबी लंबी छलांग लगाते हैं, तो वैसा भी कुछ हम सोचकर देख सकते हैं। इस सीरीज को देखें, हम ऐसा देख सकते हैं क्या अल्टरनेटेड टर्म में, दो छः बयालीस अठारह सौ छः।
दो दस और ये, ठीक है। ऐसे तोड़ तोड़ के देखेंगे तो क्या हमें हमारा उत्तर मिल जाएगा? आइए चेक करते हैं। दो छः बयालीस, दो छः बयालीस, अठारह सौ छः। अब दो से हम छह लाना तो सीख गए हैं, दो की गुणा दो जमा दो, दो की गुणा दो जमा दो, ठीक है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं दो इंटू दो प्लस दो, और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं दो स्क्वायर प्लस दो, ठीक है। अब आप देखिए फिर छह से बयालीस कैसे लाएंगे, छह इंटू तीन प्लस तीन तो इक्कीस होगा। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा मैं कैसे लिख रहा हूँ, ठीक है। ये पैटर्न अब ऐसे आपको दिखेगा, ये दो था, ये छह था, ये बयालीस था, और यहाँ पे आप अठारह सौ छह में हो, ठीक है। यानी कि आप इसको two into two plus two लिखने की जगह टू स्क्वायर लिख दीजिए, टू इंटू टू भी फोर होता है, टू स्क्वायर भी फोर होता है, प्लस टू लिख लीजिए। होगा क्या, अब ध्यान से देखिए, ये वाली संख्या इधर आई थी, अब ये छह आएगा इधर, और छह का स्क्वायर कितना होगा, छत्तीस प्लस छह, क्या बयालीस मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है। अब यहाँ क्या आएगा, बयालीस का स्क्वायर प्लस बयालीस। अब बयालीस का स्क्वायर कितना होगा, यहाँ जगह नहीं है, बयालीस का स्क्वायर हो जाएगा आपका सोलह, चार, चार दो आठ, आठ दो सोलह, चार छः सात एक सत्रह, सत्रह चौसठ, ठीक है। सत्रह चौसठ में अगर आप बयालीस जोड़ देंगे तो कितना आएगा, छः, अठारह सौ छः। तो बिल्कुल ये जो हमने सोचा ये बिल्कुल सटीक सोचा, क्या आ रहा है, अठारह सौ छः, ठीक है। तो अब आगे का आप निकाल सकते हैं, परंतु वो हमसे पूछा नहीं है, हमसे पूछा गया दो दस और प्रश्न चिन्ह। तो यहाँ पे भी सोच कुछ उस तरीके की ही लागू करनी पड़ेगी कि दो दस प्रश्न चिन्ह। अब दो आप कैसे लिख सकते हैं, दो को आप लिख सकते हैं एक का वर्ग प्लस एक, पर दो का वर्ग प्लस दो तो दस बैठेगा नहीं, है ना, दो का वर्ग प्लस दो तो बैठेगा नहीं, तो यहाँ पे हम ऐसा करते हैं दो दस और प्रश्न चिन्ह। इसको आप लिख सकते हो एक का घन प्लस एक, ठीक है। यहाँ पे अब बैठेगा, देखिए कैसे, क्योंकि दो का घन अब मुझे मालूम है आठ है, दो का घन प्लस दो, आठ प्लस दो दस होता है, ठीक है। तो यहाँ वाली संख्या इधर आई, घन हुआ और उतनी ही जुड़ गई, ठीक है। तो दो का घन प्लस दो, यहाँ पे क्या आना चाहिए, दस का घन प्लस दस, क्योंकि अब संख्या मुझे ऑप्शंस में दिख रही है कि बड़ी बड़ी है, तो घन को पिक्चर में हम ऐसे ही ला सकते हैं। तो दस का घन कितना हो जाएगा, हजार, हजार में आप दस जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा, एक शून्य एक शून्य, ऑप्शन नंबर सी सटीक है, बिल्कुल है। तो ऑप्शन दिख जाए और आपकी सोच वहां पर कारगर हो जाए तो इससे ज्यादा खुशी की बात कोई हो ही नहीं सकती है। आइए देखते हैं, अड़तीस तिरपन सत्तर नवासी, अड़तीस तिरपन सत्तर नवासी। सोचिए क्या देख सकते हैं यहाँ पे हम, अंतर को पकड़े पहले, चलिए ये देखते हैं, पंद्रह, यहाँ पे क्या हो गया अंतर सत्रह, यहाँ पे क्या हो गया अंतर उन्नीस। ये तो बहुत आसान हो गया, पंद्रह सत्रह उन्नीस, आगे क्या आएगा इक्कीस। ठीक है, देखिए आप बोल सकते हैं सत्रह उन्नीस तेईस लीजिए अभाज्य, पर पंद्रह भी अगर उसका हिस्सा है तो पंद्रह खुद अभाज्य थोड़ी था, ये क्रमागत विषम संख्या है यानी कि कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर है। तो 81 प्लस 21 110, ऑप्शन नंबर बी। अब अगर आपको ध्यान देना है तो इसमें एक सोच ये भी दिख सकती है दोस्त, सिर्फ देखने की कोशिश करिएगा, अड़तीस तिरपन सत्तर नवासी, यानी कि अड़तीस छत्तीस के पास आता है, तिरपन उनचास के पास आता है, यानी कि ये कुछ संख्याओं के वर्ग के इर्द गिर्द चलते हैं, यानी कि ये छह स्क्वायर प्लस दो लिखा जा सकता था, इसे सात स्क्वायर प्लस चार भी लिखा जा सकता था, उनचास प्लस चार तिरपन होता है, इसे आप क्या लिखेंगे छह सात आठ, आठ स्क्वायर चौसठ प्लस छह बराबर है, तो दो चार छह, यहाँ पे क्या जुड़ेगा आठ, छह सात आठ नौ का वर्ग जमा आठ। ठीक है, इसके बाद क्या आ जाएगा, यानी कि ये जो प्रश्न चिन्ह आएगा ये क्या आएगा छह सात आठ नौ, दस का वर्ग जमा दो चार छह आठ दस, तो सौ प्लस दस एक सौ दस यहां से भी आप ला सकते थे। तो देखिए एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करने के अलग अलग हल है। मैं क्यों बोलता हूं कि आप तवज्जो पेपर में आप हमेशा ध्यान दीजिएगा, कभी भी प्राइम संख्याएं यानी कि अभाज्य संख्याएं ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं। ठीक है, और ऐसा नहीं कि सीरीज में, सीरीज में भी और एनालॉजी के टॉपिक में भी, यानी कि सादृश्यता में भी। ठीक है, आप देखिए क्यूब्स और स्क्वायर यानी कि आपके घन और वर्ग, स्क्वायर, ये भी बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, क्योंकि कई बार प्रश्न इन्हीं चीजों के इर्द गिर्द बनेंगे, प्राइम नंबर, स्क्वायर नंबर्स और क्यूब्स। तो ये सारी चीजें अगर आपके अभ्यास के कारण आपको याद है बहुत अच्छे से, तो आप जल्द से जल्द प्रश्नों को कर सकते हैं। ठीक है, आइए देखिए और प्रश्न, S K H M O O D Q K S Z U और जी डब्ल्यू वी वाई। ठीक है, ये भी सी जी एल 2022 का प्रश्न ही है, टीयर वन का प्रश्न होगा ये। चलिए आइए देखें, यहाँ पे यहीं पे ऊपर ऊपर सॉल्व करता हूं। देखिए एस उन्नीस है, ओ पंद्रह है, के ग्यारह है, ये सात है, तो उन्नीस पंद्रह ग्यारह सात, तो आगे क्या होगा देखिए अंतर क्या है चार चार का, तो तीन होना चाहिए, तो तीन किसको दर्शाता है सी को, तो ऑप्शन नंबर सी गलत है, बाकी ये सब सी से चालू हो रहे हैं। अब आप दिमाग लगाइए कि यहाँ बी है, यहाँ ए है और यहाँ ए है। ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक काम करिए कि दूसरी वाली को अब देखना ही पड़ेगा हमें। के क्या हो सकता है ग्यारह, डी क्या है यहाँ पे माफ करिएगा ओ है, और ओ कितना होता है पंद्रह। ठीक है, ये क्या हो गया एस उन्नीस। तो अब आप देखिए उल्टा चल रहा है, यानी कि ग्यारह से पंद्रह हुए, चार बढ़ गया, चार से आप पंद्रह से आप उन्नीस हो गए, ठीक है, तो ये आप कितने हो गए, चार चार से बढ़ रहे हो। यहाँ पे भी आप उन्नीस से चार बढ़ गए, तेईस हो गए। तेईस से आप चार बढ़ोगे तो जेड ही छब्बीस होगा, जेड से एक और बढ़ना पड़ेगा, यानी कि आपको ए बनना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप क्या बनोगे, छब्बीस से एक जुड़ गए सत्ताईस, सत्ताईस किसको दर्शाएगा, ए को। तो यहाँ पे तो ए आना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया, बीच में ए आना चाहिए। अब यहाँ पे सी ए सी ए आ गया। अब हमें तीसरी वाली को देखना है। तीसरा वाला क्या है, एच डी जेड वी। अब देखिए ये फिर से वही काम कर रहा है हमसे, यानी कि पहले हमसे माइनस फोर कराया पहले अक्षर के लिए, फिर प्लस फोर कराया, यहाँ पे फिर माइनस फोर करा रहा है। देखिए कैसे बोल रहा हूं मैं, एच होता है आठ, ये होता है चार, ठीक है। छलांग देखिए चार की, चार के बाद आप जाएंगे तो ए तक आप जाएंगे तो तीन की घटौती हुई, तीन से एक पहले यानी ए से एक और पीछे जंप लगाएंगे तब आप जेड पे आएंगे। तो ये सब जो जंप लग रही है वो कितने की लग रही है, चार की। ये कितना हुआ खुद छब्बीस, छब्बीस से आप चार की छलांग लगाइए कितने हो गए बाईस। तो एक और चार की छलांग आप लगाएंगे बाईस से तो आप बनेंगे अठारह। अठारह किसको दर्शाता है, आर को। तो यहाँ पे सी ए आर से हमारा उत्तर होना चाहिए, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी उचित उत्तर है। सी ए आर आपका ऐसे आना चाहिए। अब देखिए आखिरी अक्षर निकालने का कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि सी इधर भी है, सी इधर भी है। जब आपको आपका उत्तर मिल गया है तो जय श्री राम बोल के आगे बढ़िए तुरंत तुरंत, ठीक है। चलिए बढ़िया, आइए एक प्रश्न और है, तीन ग्यारह इकतीस उनहत्तर एक सौ इकतीस। ये भी देखिए CGL 2022 का ही प्रश्न है। तीन ग्यारह इकतीस उनहत्तर एक सौ इकतीस, ठीक है। चलिए सोचते हैं यहाँ पे क्या बचेगा। तीन ग्यारह अंतर लेके देखें, देखिए अंतर यहाँ पे आप लीजिए आठ है, यहाँ कितना हो जा रहा है बीस, यहाँ कितना हो जा रहा है बहुत। फिर अचानक से अंतर जब छलांग लगाने लग जाता है तो फिर हमें रिलेशन बनाने में तकलीफ होती है। यहाँ अड़तीस हो गया, तो यहाँ चीजें अंतर के तरीके से तो नहीं बैठती हुई दिख रही हैं। फिर कैसे बैठाएंगे, तीन ग्यारह इकतीस उनहत्तर एक सौ इकतीस, ग्यारह को क्या हम तीन से लेकर आ सकते हैं, सोचकर देखिए। हाँ बिल्कुल, एक चीज देखिए ये क्या है, ग्यारह नौ के पास है, इकतीस सत्ताईस के पास है, ठीक है। ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है, देखिएगा। अगर मैं ग्यारह को ऐसा लिखना चाहूं टू क्यूब प्लस थ्री, तो कोई दिक्कत थोड़ी है, आठ प्लस तीन। क्यों मैं ऐसा लिखना चाह रहा हूं, देखिए यहाँ पे फिर इसको क्या लिखूंगा, तीन क्यूब सत्ताईस प्लस चार, ठीक है। अब आप देखिए मजा आएगा, ये क्या हुआ, उनहत्तर है, सिक्सटी नाइन है, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, चार क्यूब चौसठ प्लस पांच। अब आपको आपका पैटर्न मेरे ख्याल से मिल चुका है, ठीक है। तो ये अवश्य ही क्या रहा होगा, एक क्यूब प्लस दो, तो ये भी बिल्कुल तीन बैठता है। देखिए कितने खूबसूरत तरीके से यहाँ पे चीजें बैठ रही है, एक cube, two cube, three cube, four cube, ये क्या है, फाइव क्यूब, ठीक है, दो तीन चार पाँच छः, तो पांच क्यूब हम सभी को पता है एक सौ पच्चीस छः एक सौ इकतीस। अब यहाँ पे प्रश्न चिन्ह लगा है तो इसको क्या लगा कि हम नहीं बना पाएंगे, अवश्य बना लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः क्यूब प्लस सात, छः क्यूब होता है दोस्तों दो सौ सोलह, और इसमें आप सात जोड़ दीजिए तो आपको कितना मिलेगा, दो सौ तेईस, दो सौ तेईस, दो सौ तेईस है क्या ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी। तो ऐसे प्रश्न रहेंगे दोस्तों, काफी सारे आज हमने प्रश्न करने की कोशिश की है, ठीक है। एक प्रश्न मैं आपको होमवर्क के तौर पे देता हूं, ठीक है, आप सॉल्व करेंगे और आप इसका आंसर कमेंट करके अवश्य बताएं, ठीक है। ये देखिए मैंने आपको हिंट दे दिया, सी सेट के ही पेपर का प्रश्न है। आपको सी सेट का अगर पेपर भी चाहिए, डाउनलोड करना चाहेंगे तो हमको हमारी साइट Competition Community में मिल जाएगा। तो अवश्य ही इस प्रश्न को भी ट्राई करके देखिएगा, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको थोड़ा अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। तो बिल्कुल आप कमेंट करेंगे इसका आंसर, ठीक है। और नेक्स्ट सेशन में सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे इसी को एनालाइज करके कि कितने बच्चों का सही उत्तर आया है। तो कोशिश करिएगा इसे कमेंट करने की, और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो बिल्कुल इसे लाइक करिए, ठीक है, सब्सक्राइब करिए और जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर करिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर, और ये जर्नी हम कंटिन्यू रखेंगे, थर्सडे टू थर्सडे मिलते रहेंगे, ठीक है। और हम सब बेहतर होते चलेंगे, अपना रीजनिंग भी सुधारेंगे और आगे चल के अपनी गणित को भी बेहतर बनाते चलेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों, नाम मेरा नितिन है, तो इसी चैनल पे फिर से मुलाकात अगले गुरुवार।